गुड इवनिंग, नमस्कार, welcome आप सभी का आपके हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हो आप? उम्मीद करेंगे कि आज की जो Vacancy आप लोगों को मिलने वाली है काफ़ी अच्छी होगी आप लोगों के लिए, खासकर उनके लिए जो करना चाहते हैं नौकरी। एयर इंडिया की मैं बात करने जा रहा हूं, जिसमें 10वीं, 12वीं, ITI, diploma, BTech, BSc सभी विद्यार्थियों के लिए अवेलेबल कराई गई है। यहाँ पे एकदम परमानेंट नौकरी है। अब किस लेवल से होगी, क्या होगी, क्या नहीं होगी, इन चीज़ों के लिए आपको देखना होगा विज्ञापन। तो चलिए आज की इस अपडेट के बारे में सुनते हैं और देखते हैं वीडियो आखिरकार क्या होने वाला है। एयर इंडिया का नाम आपने सुना होगा, काफ़ी लंबे समय बाद इसकी Vacancy निकल के आई है और ये एकदम अच्छी पोस्ट है। इसमें बता दें कि जो एयरपोर्ट सर्विस है उसके अनुसार इसमें सुपरवाइजर, हेल्पर, अलग अलग पोस्टें दी हुई है। मैं सीधा पोस्टों की बात करूँ तो देखिएगा, इसमें मैनेजर की पोस्टें हैं, फाइनेंस विभाग से हैं, जेई से हैं और इसमें और भी अलग अलग वैकेंसियाँ दे रखी है। टोटल वैकेंसियाँ इसमें 200 से अधिक Vacancy है और इसमें सबसे अच्छी बात यह होगी कि आप भारत के सभी युवा वर्ग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा इशू आपको यहाँ पे होने वाला है, कुछ पोस्टों के लिए एक्सपीरियंस मांगा गया है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस यानी कि क्वालिफिकेशन के साथ विथ एक्सपीरियंस भी होगा तो भी आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आपके पास कस्टमर जो पोस्ट है उसके लिए आपके 10वीं 12वीं की क्वालिफिकेशन है, उसके साथ आपके पास एक्सपीरियंस 1 साल का होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिएगा थर्ड डिवीजन की बात करें या फिर क्लर्क की बात करें तो इसमें दे रखी है 12वीं पास, स्टेनोग्राफर के साथ पास आउट होना जरूरी है और एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो भी आप लोग लगा सकते हैं। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, कुछ पोस्टें ऐसी हैं जिनके लिए आपको एक्सपीरियंस देना होगा, कुछ पोस्टें ऐसी हैं जिनको बिना एक्सपीरियंस भी आप लोग कर पाएंगे। जैसे कि अलग अलग पोस्टें इसमें दे रखी है तो सैलरी भी उनकी निर्धारित है, आयु सीमा भी उनकी निर्धारित है, सारी चीज़ें उसमें निर्धारित कर रखी है। आईटीआई हो, आईटीआई की बात करें तो NCTVT का सर्टिफिकेट इसमें मांगा गया है आईटीआई वाले युवाओं के लिए। अगर आपके पास आईटीआई की क्वालिफिकेशन है तो ये थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। अगर सैलरी की बात करें आईटीआई वाले विद्यार्थियों की 20,000 के आसपास सैलरी होगी। और इसी दौरान बात करें MBA या फिर BSc या फिर बीटेक वाले विद्यार्थियों की तो उनको 50,000 या 60,000 से अधिक तक सैलरी होने वाली है। अब इसमें सिलेक्शन प्रोसेसर की बात करते हैं। सिलेक्शन आपका कैसे होने वाला है? पर्सनल इंटरव्यू होगा, एग्जाम नहीं होने वाली। पहली बात ये क्लियर कर लीजिएगा, कोई एग्जाम आप लोगों को नहीं देने वाला, क्योंकि आपको सीधा फॉर्म भरना होगा। फॉर्म भरने के बाद आपको बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। अब वो इंटरव्यू की जॉब लोकेशन या फिर लोकेशन कहाँ होने वाली है उसकी भी बात अपन करेंगे। फॉर्म कैसे भरना है, सबसे बड़ी बात ये होगी। अगर आप जो भारत के स्टूडेंट हैं, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी आवेदन प्रक्रिया फरवरी से ही शुरू हो चुकी है और आज हो चुकी है 15 मार्च। 15 मार्च से पहले या फिर 21 से पहले आप लोगों को मेल करना होगा और सबमिट करना होगा। जिन्होंने अभी तक भी नहीं किया तो अभी इसमें जा सकते हैं और अभी अप्लाई कर सकते हैं। जनरल नॉलेज यानी जनरल जो न्यूज है उसकी बात करें, SC, ST, OBC, NCL, उनको यहाँ पे रिजर्वेशन की सुविधा अलग से दी जाएगी। फॉर्म की बात की जाए तो फॉर्म आप लोगों को ऑफलाइन ही भरना होगा, ऑनलाइन फॉर्म नहीं भर सकते, ये भी क्लियर कर लीजिएगा। भारत की महिला हो या फिर पुरुष हो, कोई भी हो, किसी भी क्षेत्र से हो, अगर कर रहे हैं गवर्नमेंट जॉब की तैयारी तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये इसका विवरण है, उम्मीद करेंगे कि काफ़ी हद तक आप लोगों को समझ में आया होगा। अब इसमें बात की जाए किस चीज़ के लिए आपको डाउट है वो हमें कमेंट करें। फाइनल ईयर विद्यार्थियों की बात करूँ तो दोस्तों इसमें ऐसा कुछ नहीं है, इसमें पूरी कंप्लीट मार्कशीट होनी चाहिए आपके पास। 10वीं, 12वीं, BSc, BTech या बीकॉम वगैरह जो भी क्वालिफिकेशन है पूरी मार्कशीट होनी चाहिए। रिजल्ट आ चुका है, या मान लीजिए रिजल्ट आ चुका है, मार्कशीट आना बाकी है, तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपकी जो हार्ड कॉपी वो भी आप लोग यहाँ पे दे सकते हैं। लेकिन एक थोड़ा सा इशू यहाँ पे होगा, कुछ पोस्टों के लिए एक्सपीरियंस है वो थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। एक्सपीरियंस के लिए आपका सर्टिफिकेट होना जरूरी है, नहीं होगा तो आप लोग अप्लाई नहीं मत कीजिएगा। जैसे कि अप्रेंटिस आपने कर रखी है तो आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास बेसिक नॉलेज है, किसी भी संस्था, किसी भी प्राइवेट संस्था से ले रखा है सर्टिफिकेट, तो भी आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को ध्यान में रखनी होगी। तो उम्मीद करेंगे कि काफ़ी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। और वीडियो कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार कमेंट कर दीजिएगा। और जिन्होंने अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई एक बार सब्सक्राइब कर दें, फीडबैक जरूर दें। Thank you, जय हिंद।